है तो है दिग्मेट मैट्रीकलल इक्वेशन चल रहा था कि Constitution principle क्वेशन onu और स्टीन ऑग और स्टीनमेट esimerk क्वेशन का मतलब ही क्या हो जाता है कि हम यहां सर्सेलिशन can be यही हो पार्प्री एक करते को यहां से इक्वेशन के फॉर्म में दिया इसको हम बोलते ट्रिग्नोमाट्रिकल एक्वेशन और यहां से हम लोग 2-3 चीज निकालते हैं। एक निकालते हैं principal value और principal value जो होता है वो smallest angle होता है 0 से 2pi के बीच जो कि हमको ये value प्रोबाइड करेगा तो कौन से angle पे 5 by 3 पे sin 60 degree ना sin 5 by 3 किसके बराबर रूप 3 by 2 तो वो principal value पिछले class में हम लोग पढ़े थे कि जो general solution होता है वो n के term में होता है क्या हम लोग साइन के लिए ऐसा पढ़े थे एन 5 प्लस माइनस वन टूदी पावर एन 5 by 3 याद आया यह चीज हम लोग पिछले class में अल्डेडी पढ़ लिए थे हम लोग formula क्या-क्या पढ़े थे थोड़ा वो revise कर ले सबसे पहला हम लोग यह देखे थे कि अगर sin theta sin alpha के equal होता है तो वैसे case में theta जो होता है वो n pi plus minus 1 to the power n time alpha के equal दूसरा अगर cos theta cos alpha के equal होता है तो वैसे case में हम लोग theta को जो बोलते है वो होता है 2 n pi plus और minus alpha third general formula इसी के basis पे न सारा question बनेगा है ना देखेते हमको tan theta अगर tan alpha के equal है तो जो theta होता था वो n pi plus alpha होता था यह क्या बता रहा है सर यह बता रहा है न कि यह belong करेगा first or second quarters यह बताता है यह आपको provide करके देता है यह आपको value देगा कि belong करेगा first और fourth quadrants और यह आपको बताता है कि belong करेगा first और third quadrants जिसमें की वो term मेरा positive हो जिसमें की वो term मेरा positive हो जिसमें वो साइन स्क्वाइर थिटा साइन स्क्वाइर अलफा के इकवल हो जाए या फिर कॉस्वाइर थिटा कॉस्वाइर अलफा के इकवल हो और six समलुक देखे थे अगर टैन स्क्वाइर थिटा टैन स्क्वाइर अलफा के इकवल जब भी ऐसा होता मतलब क्याना कि एक स्क्वाइर दूसरे के बराबर हो जाएगा आपको बताया गया था यह प्लस माइनस साइन अलफा देगा तो प्लस और माइनस बोथ considered इसका मतलब है कि all belongs to all four quadrants चारो quadrants से वो belong करेगा चारो quadrants से belong करेगा अगर चारो quadrants से belong करेगा तो solution हम लोग सीखे थे theta equals to n pi और इसके साथ प्लस और माइनस अलफा यही पड़े थे न हम लोग याद आया क्या जिसको नहीं याद है थोड़ा ध्यान से even pi में add करेंगे अलफा तो first quadrant subtract करेंगे अलफा तो fourth quadrant odd pi इसमें अगर हम add करेंगे अलफा तो third quadrant और subtract करेंगे अलफा तो second quadrant क्यूंकि प्लस और माइनस दोनों sign appear होगा इस कारण से चारो का चारो quadrant यूज़ करना है इसलिए four five six का answer सेम होता है उसके बाद हम लोग यह भी study किये थे क्यूंकि उन सब basic concept का भी जुरत पड़ेगा हम लोग यह भी study किये थे कि sin theta is equals to zero कौन से axis पे on x-axis ठीक है तो theta is equals to n pi होता है जबकि n belong करेगा किसी भी integers दूसरा हम लोग यह देखे थे कि कि अगर cos theta zero होता है कोई वताएगा कौन से axis पे वाई-axis on y-axis vertical axis और theta जो निकलता था वो odd multiple odd odd multiple of pi by two निकलता था जबकि n belongs to कोई भी integer हो जाए ठीक है इसके साथ third tan theta zero कहा होता है जहां sin zero होता है तो on x-axis पूरे के पूरे x-axis पे tan theta zero होगा तो theta आप कितना कह सकते एकदब sign के जैसा ही answer n pi जबकि n belong करेगा integers तो अगर zero का बात है तो आपके सामने है अगर zero छोड़के कोई भी discussion है तो इसके उपर आपको जो concept दिखाया गया था बस उसी के according हम लोग चलिए ठीक है मतलब कि इसको यूज करेंगे यह एक दो ती आपको basic fundamental बता दिये थे उसमें से कुछ question बोल दिये थे बनाने के लिए आज थोड़ा इसी का derived पार्ट चलिए ठीक है तो देखें हम लोग यहां पे अब सॉल्व करने वाले हैं इफ क्वाड्रेटिक इफ क्वाड्रेटिक ओफ ट्रिग्नोमाट्रिकल रेशियो एक्जिस्ट तो वैसे केसमें हम सॉल्व कैसे करेंगे थोड़ा question हम देख लें कौन से टाइप का हो सकता है सबसे पंडामेंटल एक बेसी कोश्चन लेगी चाहते हैं कि लिखा है फोर कॉस्क्वाइर एक्स इस इक्वास तो वन तो क्या आप इसको ऐसे मान सकते कि कॉस्क्वाइर एक्स जो होगा यह वन को काम करता है यह जैसे है इन तो अगर हम इसके उपर जाते हैं तो पहुंसते हैं फॉर्स्ट में अगर इवन पाई में सब्रेक्ट करते हैं तो हम पहुंसते हैं 4th में तो इसका अंसर मेरा 1st और 4th quadrant होगा जो even तो अगर मेरे पास odd pie है इसमें हम add करते हैं तो हम पहुंचते हैं 3rd quadrant और अगर हम इसमें subtract करते हैं तो हम पहुंसते हैं second quadrant तो answer जब हमको देना है तो हम क्या चारो का चारो quadrant नहीं cover कर लिए हैं तो answer हम किस तरीके से दे सकते हैं कि जो cos x होगा that is equals to plus minus 1 by 2 इसका मतलब है जो x होगा वो n pi n के जगा odd या even कुछ भी put करें प्लस और माइनस प्लस और माइनस इसके साथ थेटा तो कौन से minimum angle पे यह 1 by 2 provide करता है तो पाई बाई थ्री पाई बाई थ्री 60 degree है ना यह सब 60 degree पे यह provide करेगा तो हम यह लिख सकते पाई बाई थ्री यह सब छोटा छोटा चीज याद रखिएगा तो अपने पास आंसर यह आगा अपने पास आंसर यह आगा तो आपका यह जो इक्वेशन वाला पार्ट है यह आपके competition में बहुत ज़्यादा included होता है बागे ट्रिणोमेटरी से यह ज़्यादा included होता है और आपके इसार में लिखा है एक सीज इक वहस्तों और इसके साथ में प्लस में दिया है पाई बाई थी और फोर्थ अपने पास ऐसा दिया हुआ है फोर्थ डियोपसित डियोपसित एक सीजिक वस्टू यहां लिखा एन पाई प्लस माइनस वन टू दी पावर एन और इसके साथ में दिया हुआ है माइनस पाई बाई थी बोल यह कौन-कौन आंसर होगा ऐसे कोश्चन में लिखा रहता है इस और आर करेक्ट या तो एक भी करेक्ट हो सकता है या मल्टिपल भी हो सकता है ट्राई करें कि क्या क्या आ सकता है मैं चलिए देखते हैं कि सबसे पहला चीज़ क्या यह इवन पाई में प्लस थीटा है इवन या ओड़ पाई में प्लस और माइनस थीटा दोनों चलेगा ओड़ पाई माइनस थीटा यह भी करें यहां पे यह इवन या ओड़ पाई नहीं है यह तो पाई वाइटू का मल्टिपल है तो यह नहीं चले बस पाई का मल्टिपल होना चाहिए और यहां पे लिखा एन पाई प्लस माइनस वन तुदी पाई माइनस पाई थीटा है थोड़ा चेक कर लें अगर एन आपका ओड़ होगा अगर एन ओड़ होगा तो जो एक्स होगा डाट इस इक्वास टू और पाई और प्लस माइनस वन का पावर और नेगेटिव निकला वो नेगेटिव इसको पॉजिटिव कर दिया प्लस पाई भाई थी हाँ ये तो मेरे आंसर का पार्ट है ठीक है अगर हम एन का वैल्यू इवन ले ले इवन माल लीजे फोर तो एक्स इस इक्वास टू पाई प्लस मा इंटू माइनस पाई भाई थी तो यहाँ पे फोर पाई ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस माइनस पाई भाई थी तो इवन पाई में नेगेटिव भी तो अलाउड है तो इसका मतलब ये भी सटिसपाई तो कौन-कौन ए बीडी आंसर हो जाएगा ऐसे दिया जाता आप सिखते हैं क्या पूछता है क्या आप सिखे एन पाई वो बोला फाई पाई आप सिखे और पाई वो बोला सेवन पाई तो आपको देखना है कि यहाँ पाई का मल्टिपल होना चाहिए पाई का मल्टिपल और बाइदे वे अगर नहीं पता चल रहा है अब्जेक्टिव के स पुट कर लीजे मतलब की 2 या 4 और एक बार और इंटीजर पुट कर लीजे या तो 3 नहीं तो 5 ऐसा कुछ भी पुट कर सकते हैं जैसे आप इसको पुट करेंगे आपको पता चल जाएगा आपका आंसर करेक्ट है या नहीं इतना ज्याद आपको अनेलाइस करने का जुलत भी दिया गया और और अब्जेक्टिव के लिए आप अनलाइस करके आंसर दे सकते हैं ठीक है एक और कोश्चन लेते हैं इसमें माल लीजे कोश्चन अपने पास यह है सेक स्क्वाइर टू एक्स इस इक्वल्स टू वन माइनस टैन टू एक्स बोलिए तो क्वाड्रिटिक बन अब आपको बताना है कि किसका सेक का कि टैन का क्वाड्रिटिक ऑफ टैन डिसाइड कैसे करते हैं हर किसी को यह बात पता होना चाहिए कि डिसाइड कैसे करते हैं जिसका पावर वन है जिसका पावर वन है देखिए टैन टू एक्स का पावर वन है और यहाँ सेक टू एक्स का पावर टू है तो जिसका पावर वन है क्व सेख स्क्वायर थिटा होता है तो हम इसको लिख सकते हैं वन प्लस टैन स्क्वायर थिटा आइडेंटिटी में पड़ें बस वही यूज कीजिए सेख स्क्वायर 2X के जगा 1 प्लस टैन स्क्वायर 2X and it is equals to 1-10 2X सबको एक तरह इखटा कर लीजिए 1 और 1 अब यहां पर आप क्या करें देखेगा ऐसे लिखने पर बहुत कोई सोचता है कि हम क्या करते हैं ना कि एक टैन कैंसल कर देते हैं अगर आप टैन कैंसल कर दीजिएगा आप ध्यान रखेगा कि आप कुछ सुल्यूशन लूज कर गए कुछ सुल्यूशन आंसर का पार्ट होगा मगर आप उसको निकाल ही नहीं पाईएगा तो कभी भी cancel ना करें do not use cancellation cancellation तो यहाँ पे cancel ना करें तो क्या करें sir एक तरफ collect कर लीजिए और commonly लीजिए ठीक है ऐसे यह equation solve करने का एक तरीका tan 2x common तो बच गया tan 2x plus 1 is equals to 0 अगर आप ध्यान से देखें तो आपको दो पार्ट दिखरा होगा यहाँ पर एक बार tan 2x equals to 0 तो हम लोग उपर सीखें थे ना कि 0 होता है आपका आवाज ऐसे आ रहा है मेरा connection खराब है कि आपका connection क्या मेरा आवाज सबके पास ठीक जा रहा है यह सर्थिक है इसका था रोहित था क्या थोड़ा सा है मौसम खराब करता है चलिए ठीक है हम लोग क्या पढ़े थे अभी कि अगर tan 0 होता है वैसे के इसमें theta n pi होता है तो आप सोचिए answer तो हमको x के लिए देना तो x क्या हम लोग n pi by 2 लिख सकते हैं बोलिए correct है की incorrect है अगर x n pi है तो क्या हम लोग x को n pi by 2 लिख सकते हैं तो नीचे चला है एक answer यह होगा अब दूसरा answer जब हम लोग calculate करेंगे तो इस वाले equation के basis पे कि जब मेरा tan 2x plus 1 0 के equal है तो सोचिए tan 2x जो होगा यह minus 1 आएगा tan कब देता है minus 1 याद है सर माइनस 45 डिग्री माइनस 45 डिग्री यानि माइनस 5 by 4 लिख सकते है उसको ठीक है यह सर्वोट क्वाडरेंट में यह ऐसे देता है और दूसरा अगर बाइदेवे किसी को दिक्कत है तो यह भी बता दे हम आपको कि tan second quadrant में negative देता है और second quadrant होने का मतलब है पाई माइनस थीटा तो क्या हम लोग इसको 3 पाई वाई 4 लिख सकते हैं ठीक है जब answer का बात होगा देखे हम ऐसा इसलिए बताए न additional बात हम आपको इसलिए बता रहे हैं आपसे पूछा कि principal value बोलो तो यह होगा principal value आपसे बोला general solution निकालो in terms of n तो आप क्या use करेंगे for general solution general solution में आप minus pi by 4 भी use कर सकते हैं और 3 pi by 4 भी use कर सकते है वो depend करता है ठीक है वो depend करता है कि आपके पास option कैसा दिया या proof करने आपको क्या बोला तो आप लिखें कि जो 2x होगा याद कीजिए याद कीजिए 10 theta जब 10 alpha के equal होता है starting में आपको लिखके दिये थे 10 theta जब 10 alpha के equal होता है answer क्या होता है n pi plus alpha तो इसी इसी चीज़ को वहाँ use किया जाएगा तो 2x that is equal to n pi plus alpha के जगा minus pi by 4 यह put करेंगे या फिर 2x is equal to n pi plus alpha के जगा 3 pi by 4 put करेंगे दोनों में से किसी को भी use कर सकते है दोनों correct तो यहाँ से जब आप x calculate कीजेगा इस वाले condition से x calculate कीजेगा 2 division में चला जाएगा यानि n pi by 2 और इसके साथ minus pi by 8 यहाँ भी 2 division में चला जाएगा तो n pi by 2 और इसके साथ plus 3 pi by 8 यह लिखा जाएगा यह आपका answer हो जाएगा तो इन दोनों में से किसको adopt करें किसी को भी ले लीजे दोनों से ही मगर किसी एक को तो एक answer यह हो गया मेरा और एक answer यहाँ पे है यहाँ पे है तो दो answer मेरे इस equation का मिला बेसिकली quadratic होगा तो दो answer ही होगा बेसिकली हम यह नहीं बोल रहे हैं हमेशा अच्छा next थोड़ा हम लोग इसको और देखे दिया क्या है next question tan cube x minus 3 tan x is equals to 0 क्या आपको यहाँ से कुछ common आता हुआ दिख रहा है तो यहाँ बच गया tan square x minus 3 is equals to 0 अगर हम लोग bracket वाले का बात करें तो क्या यह factorize होता हुआ बता चल रहा है आपको tan x plus root 3 और tan x minus root 3 a square minus b square के जैसा is equals to 0 कितना condition बनेगा तीन एक बनेगा tan x 0 दूसरा बनेगा tan x is equals to minus root 3 और तीसरा बनेगा tan x is equals to plus में root 3 ऐसा तो यह जब minus root 3 दे रहा है तो अब्यस्ती बात ही या तो second या fourth हम fourth लेके चलते हैं हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि यह tan of minus pi by 3 है 60 degree पे यह root 3 देता है और यह tan pi by 3 है और यह वाला जो है वो tan 0 है ठीक है क्योंकि 0 पे 0 देता है सब का सब एक बार अगर आप ध्यान से देखें आपको पता चलेगा it is like tan x is equals to tan alpha बस उसी concept को लगाएंगे और calculation करेंगे उसी concept को अभी apply करना है और उसी के basis पे हम लोग को calculation करना है अभी ठीक है देखिए यहाँ पे mark a requirement यहाँ से हम लोग देखे थे कि tan जीनो अगर होता है तो x का value n pi होता है जबकि n belong करेगा integer से एक answer आपको यह दूसरा है कि अगर tan x is equals to tan alpha होता है तो x is equals to n pi plus alpha होता था यह answer मिलेगा आप इसको solve कर लेंगे बार और x is equals to n pi plus pi by 3 हो जाएगा अब देखे ओवराल answer आप कैसे कैसे लिख सकते है इसका overall answer आप कैसे लिखेंगे overall answer आप इस तरीके से लिखेंगे कि if tan cube x minus 3 tan x is equals to 0 then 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 x is equals to n pi और x is equals to दूसरा और तीसरा मिला दीजिये एकसर n pi plus minus pi by 3 either x is equals to n pi या x is equals to n pi plus or minus pi by 3 यह आपका answer हो जाएगा किसी को दिख्कत है समझने में no sir no sir यह हम लोग यह जो है न फर्टिस से चला जाता है एक question आपको दे रहा है ठीक है एक बार try कर ले ताकि आपको पी लो क्या question आपसे बन रहा है या नहीं बन रहा है दोनों पता चल जाए ठीक है question अपने पास cos x minus 2 into sin x 2 sin x plus 1 is equal to 0 इसको solve कीजिए तो find x general solution general solution सब कोई find करें हम तब तक है ना question निकाल लेते हैं आड़ी सर्मा से पिछले class में कुछ question किये थे इसका क्या आड़ी नहीं आड़ी मने नहीं किये थे कि नहीं आड़ी इसक्रीन दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है क्या स्क्रीन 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 दिख रहा है युज घग झाल झाल सबसे पहला चीज यहां पर यह ना कि फर्स्ट वाला तो हमनों को आंसर देगा है अगर हम यह मान के चलते हैं कि if cos x minus 2 is equals to 0 तो cos x जो होगा वो 2 होगा यह कभी possible ही नहीं क्योंकि cos maximum 1 दे सकता है not possible और दूसरी बात यह है कि जब 2 sin x plus 1 0 आएगा तो sin x का वैली हो गया minus 1 by 2 और sin अगर minus 1 by 2 दे रहा है इसका मतलब है कि वह minus 5 by 6 पर प्रोवाइड करेगा sin अगर minus 1 by 2 दे रहा है तो वो कहां पर प्रोवाइड करेगा minus 5 by 6 यह आप कह सकते हैं कि यह थर्ड पॉर्टन भी हो सकता है वहां से भी आप ले सकते हैं कोई दिखत में तो x क्या आएगा कि n pi plus minus 1 to the power n और यहाँ minus 5 by 6 होगा यही ना अधिस्री यही है तो यह माइनस हम लोग आगे भी निकाल सकते हैं कि minus 1 to the power n time 5 by 6 तो यह आपका आंसर होगा यहां से तो उपर वाले में से आंसर ही देख लीजिए किसी को कोई doubt है तो पूछ लेंगे ऐसे नहीं छोड़ेंगे question को आपको बनाने आना चाहिए ऐसा question आपको मिलेगा और आपके school और competition दोनों जगा मिलेगा इसलिए किसी को कोई doubt नहीं आगे अब हम लोग use of transformation formula तो use of other trigonometrical formula common section ले रहे to evaluate to evaluate solution of trigonometrical equation हम लोग आप other trigonometrical formulas को use करेंगे जिसके basis पे हम trigonometrical equation का solution find करेंगे तो इसमें सबसे पहले transformation transformation जब adjust चीज़ है तो नहीं कर रहा है है एक मिनुट करेंगे आपको यह दिखा question यहां पर solve for theta यानि theta का value निकालना है sin 9 theta is equals to sin theta क्या हम लोग इसके बारे में सोचेंगे कि sin 9 theta का formula put करने जाए कभी तो क्या करेंगे सबसे पहले इसको solve करने के लिए आपको 9 theta की तरब theta को shift कर देना चाहिए it is equals to 0 उसके बार transformation use कीज़े use transformation transformation में कौन सा formula लगेगा कोई बताएगा कौन सा formula 2 sin c minus d by 2 into cos c plus d by 2 एकदम ठीक sin c minus sin d के जैसा तो 2 sin c minus d by 2 और into cos c plus d by 2 and it will be 0 तो आप 2 को 2 छोड़ दीजिए यहां पे sin 8 theta by 2 मतलब 4 theta into cos 10 theta by 2 मतलब 5 theta is equals to 0 तो पहले condition में आएगा कि sin 4 theta is equals to 0 और लोग जानते है sin कहां पे 0 होता है तो 4 theta is equals to n pi तो theta अपने पास n pi by 4 आएगा यह एक answer हो है अब दूसरे answer के लिए आप proceed करें कि cos भी तो 0 हो सकता है तो cos 5 theta अगर 0 हो गया तो वैसे केस में जो angle 5 theta है यह odd multiple of pi by 2 होगा इस starting में हम आपको लिखके दिए तो theta कितना मिलेगा 2n plus or minus 1 pi by simple इस 5 को नीचे ले जाके multiply कर दें आप 10 तो एक answer आपको उपर मिला n pi plus pi by 4 यह वला और एक answer यहां मिला 2n plus 1 pi by 10 तो यह answer आगे आपने पास इस format के लिए जबकि sine 9 theta किसके equal? sine theta के equal है अब फटा-फट खतम करते चलेंगे हम लोग ठीक है देखें next question अपने पास ऐसा ही equations related अब के वला न वराइटी देखना आपको question का जो theory होना था वो हो गया हम लोग के पास अब वराइटी देखना है कि उन theories का application कौन-कौन से type के question में और किस तर 4 theta 5 sine square theta plus 3 cos square theta is equal to 4 सोचके थोड़ा सोचके अगर यहां भी 3 होता तो यह 1 देता सर क्या बोले सर बोले देखो 5 sine square है ना तो उसमें से 2 sine square अलग करना 3 sine square अलग करना प्लस 3 cos square theta is equal to 4 कोई बताएगा यह bracket के answer देगा सथ 3 3 क्योंकि जैसे आप 3 common लीजिएगा वैसे ही यह बच जाएगा sine square plus cos square वह 1 हो जाएगा तो 3 that is equal to 4 यानि कि आप लिख सकते हैं 2 sine square theta is equal to 3 को right side बेज दीजिए 1 यानि कि sine square theta 1 by 2 तो इसका मतलब हुआ कि sine theta हम लोग के पास क्या plus minus 1 by root 2 ने मिलेगा किसी को दिक्कत है इस line से तो अब जब sine theta plus minus sine alpha के equal होता है तो कोई बताएगा यहाँ पे alpha क्या होगा sine theta is equal to alpha क्या होगा तो हम लोगा answer लिखते थे उपर में पड़े थे बस अब उसी का use देखना है कि कहा कैसे लगेगा अगर आप कोशन बनाएंगे अपने बुक से तो में भी आपका आंसर मैच ना करें में भी आपका आंसर मैच ना करें कारन क्या है इसके उपर वाले कोश्चन में हम आपको अभी बताये थे दिखा रहें यह वादा कोई आंसर लिखा minus pi by 8 के बेसिस पे वो भी सही कोई आंसर लिखा 3 pi by 8 के बेसिस पे वो भी सही मगर भुक में ढ। कोई एक answer लिए रहेगा और कहीं आप दूसरावाला calculate कर लिए तो आपने आपको गलत नहीं समझेंगे वो answer जो आपका आया है उस format में बस book में नहीं दिया है तो थिटा आ गया मेरे पास n pi plus और minus pi by 4 जबकि n belong कर जाएगा integers बस ऐसा question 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 से देखते चलिए किस तरीके से solve करना है next part हम आपको थोड़ा एक चीज बता थे इस different if different trigonometrical ratios with different word यहाँ सुपने कर रहा है if trigonometrical ratios with different angle with different angles are added or subtracted then to find solution then to find solution of equation use transformation वैसे कि इसमें एकदम confirm बात है कि आपको transformation formula use करना चाहिए और transformation भी होगा sum or difference to product sum or difference to product ऐसा होगा तो मान लीजिये जैसे अपने पास को ये question इसी तरीके का है यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि cos theta plus cos 2 theta plus cos 3 theta different angles के साथ ये addition में है तो आपको यहाँ पे use क्या करना चाहिए transformation आप transformation जब आप लगाने जाइएगा तो आपको पता कि cos c plus cos d लगेगा मगर इसमें भी क्या 1,2 के बीच लगेगा या 2,3 के बीच लगेगा या 1,3 के बीच लगेगा आपको क्या लगता है so 1,3 use transformation transformation of cos c plus cos d in between किसके किसके बीच in between theta and 3 theta सर कैसे पता चलेगा आप सोचिए अगर theta plus 3 theta करें तो 4 theta आएगा और 4 theta divided by 2 4 theta divided by 2 2 theta के बराबर वहीं से पता चलता तो जब हम लोग ये सारा चीज देख लिए तो थोड़ा एक arrangement कर ले कि cos 3 theta के साथ operate करेंगे cos theta को और cos 2 theta silent पड़ा रहेगा और ये पूरा part 0 अब cos c plus cos d लग गया तो 2 cos c plus d by 2 2 theta और cos c minus d by 2 theta plus cos 2 theta is equals to 0 देखे इन दोनों में से आपको कुछ common आता हुआ दिखेगा वो निकाल लेगा बच गया आपने पास 2 cos theta plus 1 it will be 0 ये दो different term अगर multiplication में है तो दो condition देगा एक बार cos 2 theta अगर 0 हो जाए तो वैसे case में 2 theta जो होगा वो याद होगा आपको odd multiple of pi by 2 यही जगह है जहां हम last में use करते हैं उपर वाले result को तो theta क्या लिक सकते हैं कि 2n pi plus minus 1 time pi by 4 होगा जबकि n belong करेगा integers ये आपका एक answer एक answer इस question का एक answer दूसरा answer भी आएगा जब ये वाला term 2 cos theta plus 1 2 cos theta plus 1 0 के equal हो जाए तो cos theta हम लिख सकते हैं कि minus 1 by 2 होगा cos theta minus 1 by 2 कोई बताएगा यहाँ पे angle एंगल कोई नहीं अरे cos theta minus कम देता है या तो 2 pi by 3 पे cos theta negative आप कहां लास्ट हम लोग ट्रिनमेटरी खतम करने वाले आप इनीशियल चीज़ बूलते जा रहे हैं इसमें पे गऔर सेकेंट कॉडरेट में कॉस नेगटिव होता है तो पाई बाइप नेगेटिव और कोडरेंट में कॉस नेगटिव होता है याना कि पाई प्लस पाई वाई ति इसमेसे smallest use करेंगे पाई माइनस पाई वैज तो पाई वैज थीच्वाइगा तो स्टो एज इक्वाई थी कॉस्ट पाई थी तो स्टो पाई थी थी लाइक फाई जिचन तो थीचा कितना होगा थीचा हो जाएगा टू एन पाई पड़े थे प्लस और माइनस कितना टू पाई बाई थी एक तब स्टार्टिंग में आपको यह फॉर्मुला बदाये गया था आप देखें देखें सेकेंड नंबर फॉर्मुला देखें कॉस थेटा एकोस तू कॉस अलफा तो थेटा जो है वो टू एन पाई प्लस माइनस अलफा के इकवल है बस उसी कॉंसेट से हम लोग यहाँ वाला आंसर लिखेंगे तो एक आंसर यहाँ बी पार्ट में मिला और एक आंसर अपन देखें सॉल्फोर थीटा जबकि लिखाया है साइन टू थीटा प्लस साइन फॉर थीटा प्लस साइन सिक्स थीटा प्लस टैन टू थीटा यह लिए तो हम लोग सॉल्फ किस तरीगे से करें हैं यही है क्या लगता है आपको इसको यूज करने के लिए हम को क्या करना चीज़ी है कुछ हिंट बात करें क्या हो सकता है नहीं हो सकता है कैसे होगा बिल्कुल हम समझाएगे ना मगर आप पहले पहचाने तो सही सब पहले साइन टू थीटा प्लस साइन सिक्स थीटा को आट करके फिर साइन पूर थीटा से कॉमन ले लेंगे और इस टैन टू थीटा को पर यह फसा देगा अपको एक मिनट के लिए आप ऐसे सोचए कि अभी तक देखे अभी तक अशा कॉष्चन नहीं आ एक question यहाँ पे भी देखिए 0 लाके तब solve गी थे और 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 यहाँ भी देखिए 0 दिया था तब solve गी इसके उपर वाला right side देखते चलिए right side 0 दिया है तो solve होगा equation तब तक नहीं solve होगा जब तक कि right side में 0 नहीं आए तो 0 लाने के लिए क्या करें इसको हम इधर shift कर दे वन को इधर shift कर दे नहीं sign के साथ cost suit करता है 10 कभी suit नहीं करता है सबसे पहला बात आपको यह खुद से सोचना होता है जब आपका examination होता है न उसमें आप यह खुद से decide करें कि sign के साथ कौन suit करता है तो sign के साथ cost suit करता है ठीक है cost तो 10 को पहला काम है convert करना cost के उसके बाद ही कुछ करेंगे तो हम लोग sign 2 theta लिखे ठीक है sign 4 theta लिखे sign 6 theta हो गया और इसके साथ यह जो 10 2 theta है इसको लिख लिए sign 2 theta by cost 2 theta और 1 को आप left shift करके 0 कर दीजे क्योंकि बिना 0 के कभी solve नहीं होगा equation बिना 0 के कभी नहीं solve होता है कोई भी equation ठीक है यह इसी का बात नहीं है कोई भी equation तो आप 1 को left shift करके 0 LCM ले लिजे LCM में आपको क्या दिखेगा sign 2 theta into cost 2 theta फिर आपको दिखेगा sign 4 theta into cost 2 theta फिर आगया sign 6 theta into cost 2 theta इसके साथ plus sign 2 theta और minus cost 2 theta is equals to 0 खत्ब अब आपके पास यहां पर जो terms multiplied है ठीक है terms multiplied है आप आराम से इसमें 2 से multiply करके transformation लगेगा लगा लिजे क्या सही बोले 2 से multiply करके transformation लगेगा नहीं 2 signing 2 cost B जैसा लग रहा है yes sir तो 2 से एगर multiply किये तो यहां भी 2 से multiply कर लिजे यहां भी 2 से multiply कर लिजे कोई ज़्यादा दिक्कत ने इन दोनों को तो हम एकदम रोपके रखेंगे क्योंकि यह single single term है यह दो-दो term transformation यहां use होगा यहां use होगा यहां use होगा बाकी और कहीं नहीं use होगा टर्म्स देखते चलिएगा तू साइन थिटा कॉस थिटा तो यह साइन टू थिटा मल्टिपल एंगल पर पड़े थे यह साइन फोर थिटा बज़ जाएगा ठीक है प्लस तू साइन इंटू कॉस बी यहां पर यहां पर तू साइन इंटू कॉस बी तो साइन ए प्लस बी और प्लस साइन ए माइनस बी फिर प्लस तू साइन इंटू कॉस बी यहां पर थर्ड वाले में तो sine a plus b और plus sine a minus b इसके साथ plus 2 sin 2 theta minus 2 cos 2 theta is equals to 0 ऐसे रहने डीचे आप इसमें से जो जिसके साथ आपको लग रहा है कि हाँ solvable है तो कर लीजीए और नहीं तो फिर उसके बाद कोई दूसरा तरीका आप लोग सोचे ठीक है देखिए इसमें कौन-कौन solvable 6 और 2 8 और 8 का half 4 theta हो जाएगा तो इतने में use करें काफी strong नहीं लग रहा है question तो इन दोनों में हम use करेंगे अभी transformation तो कितना आ जाएगा 2 sine 4 theta और into cos 6 minus 4 2 2 theta यह जाएगा तो cos 2 theta उसके साथ जो बच रहा है plus sine 4 theta और plus sine 8 theta plus sine 2 theta 2 theta नहीं होगा वहाँ पर 4 theta होगा कौन से प्लेस पर यहाँ पर नो सर्षाइग 8 theta plus sine 4 theta होगा ना अच्छा यह यहाँ से ना 6 minus 2 4 यह सर्थ 6 minus 2 4 तो यह हम कहां लिखे अभी लिखने वाले पर गया sine 4 पहला वाला यहाँ लिखा हुआ है और इसका value यहाँ लिखा हुआ है कि अगर हम कॉमन ले ले यहां से sine 4 ना उससे भी नहीं होगा और कुछ 8 और 4 तू देगा यह और 4 हमको तू दे सकता है मगर वो कॉस का देगा ना ठीक है कॉमन आने दीजिए चलिए देखे क्या क्या वोड़ रहे हैं ले रहे तो एक मिट इतना सारा टर्म है इस कारण से हम हम लोगों थोड़ा सोच समझके चलना है क्या कर रहे हैं 4 थीटा पॉस 2 थीटा इसके बाद हम 2 थीटा का कॉंसेप्ट ही लगाएंगे साइन 4 थीटा को छोड़ दिये ठीक है ध्यान रखेगा और साइन 8 और साइन 4 थीटा में फार्मुला लगा दिये एक साइन 4 को छोड़ दिये साइन 8 और साइन 2 तो साइन C प्लस साइन D तो यह आ जाएगा 2 साइन C प्लस D बाई 2 c plus d by 2 तो हम लोग कितना लिख सकते हैं इसको 6 theta और फिर उसके बाद sin c minus cos c minus d by 2 तो यह 2 theta हो जाए दो रहने दीजे plus 2 sin 2 theta minus 2 cos 2 theta is equals to 0 अब ये वाला जो part है अगर ये solve हो जाता ना तो बस काम खत्म होता अपना ये अगर इसके साथ solve हो जाता है तो हम लोग को क्या provide करता cos 2 theta लिए तो sin 4 sin 2 कुछ common निकलेगा factorize करना आप लोगे sin 6 minus 1 अच्छा अब इन दोनों को एक बार देखी रहा है इसको और इसको ठीक है तो हम लोग क्या कर रहे हैं कि इसमें से common ले रहे हैं 2 cos 2 theta main arrangement quantum कहां suit करेगा ये आपको सोच सोच के put करना है और ये ना कहीं कुछी formula से नहीं आता ये जितना practice कीजिएगा आपको terms दिखेगा कि किसको किसके साथ हमको लेना चाहिए अगर वो गलत हो गया track बिगड़ जाएगा और फिर उसके बाद आपका answer भी गलत हो जाए तो यहाँ पे sin 6 plus sin 4 में sin c plus sin d लगाएगे तो 2 cos 2 theta है और sin c plus sin d क्या देगा हमको 2 sin c plus d by 2 5 theta into cos c minus d by 2 यानि cos theta plus sin 4 theta है 2 sin 2 theta है minus 2 cos 2 theta है अभी भी तो ऐसा कोई term नहीं आया अभी ये 5 theta हमको दे रहा 5 theta देखिया और कुछ common आ रहा है कहीं कुछ कुछ भी वैसा terms सब्सक्राइब काफी लिंदी हो जाएगा कि यह लगता है कि हम सब्सक्राइब काफी लिए सब्सक्राइब के सब्सक्राइब के सब्सक्राइब काफी लिए सब्सक्राइब के लिए फोर थीटा सिक्स और टू यह भी ठीक है अब यह मेरे पास नेगेटिव लिए सब्सक्राइब करें तो आप एक काम दरे तब तक एक कोश्चन आप है ना खुद से ट्राइब कर ले हम दे रहे हैं ऐसा दे रहा है कि आप से सौल्व हो सकता है वह एक कोश्चन आप ट्राइब करें हमको दो-तीन मिनट लगेगा हम उसको देख लेते हैं कोश्चन की बने गड़ पास यह है कि यह कोश्चन आपके लिए इसको सॉल्व कीजिए तब तख हम उसको ट्राइब कर लेते हैं ठीक है जैसा लिखा था कॉट तो आप इसको लिखे स्कुर्ण थीटा बाइ साइन स्कुर्ण थीटा लास 3 भाई साइन ठीटबा प्लास 3 is equal to 0 यहां से जब ऐलश scripts स्कुफोयर ठीटबा प्लास थ्री स्वाइन ठीटबा स्वाइनृ प्लास 3 sin स्कुर्र ठीटबा जीन्य लाइस कोल नीचे वाले सब खतम हो गया 0 अब क्यूंकि sin का power 1 है तो यह quadratic बनेगा sin का quadratic of sin theta तो उसके लिए आप cos square theta को लिखे 1 minus sin square theta plus 3 sin theta plus 3 sin square theta is equal to 0 उसके बाद further solve किया जाए अगर तो हम लोगों मिलेगा 3 और minus 1 2 sin square theta plus 3 sin theta plus 1 is equal to 0 split है plus 2 और 1 में तो 2 sin square theta plus 2 sin theta plus sin theta plus 1 is equal to 0 इन दोनों में से common ले लिए 2 sin theta बच गया आपने पास sin theta plus 1 फिर 1 तो बचेगे आपने पास sin theta plus 1 0 यहीं न दो आंसर आएगा आप लोगा एक ही आंसर आए था यह से मेरा भी सर्व वो आगे रहा से पाइब बाई 2 क्या इस उसका आणसर था सर्व माइनस पाइब वायो 2 वो भी आगे रहा मतलब दो आंसर होगा ना अब क्या अब क्या आए असर दोनों यहाए अनसर आएगा इसमें पहला पार्ट जो हो जाएगा वो 2 sin theta plus 1 0 जिसके कारण कि sin theta आपका आजाएगा minus 1 by 2 यानि आप इसको लिख सकते है sin of minus pi by 6 और जिसके basis पे theta हो जाएगा n pi plus minus 1 to the power n time minus pi by 6 जैसा हम लोग सिखेते formula और b number जो है वो second part second factor को 0 करने पे sin theta plus 1 0 इस कारण से sin theta आपको क्या मिलेगा minus 1 अब पता है इसका answer आप जो लिखे है वो ठीक है हम इसका एक और answer आपको देना चाहेंगे यह हो जाएगा 4n plus 3 times pi by 2 क्या सही बोले देखिए आपको याद है यह 4n था pi by 2 allied angle में पड़े थे यह 4n plus 1 pi by 2 और यह वाला 4n plus 3 pi by 2 हुआ करता था तो sin अगर minus 1 देता है तो 3 pi by 2 पर ही देता है ना यानि इस negative y axis तो यह भी answer हो सकता हम दूसरे type से answer लिखे आपको क्यों दिखा रहे हैं हम आपको starting में बोले ना कि हो सकता है trigonometrical equation में आप जो answer निकाले हैं और जो book का answer है वो दोनों match ना करें by the way आप जो निकाले हैं और यहां हम जो निकालें दोनों एक ही चीज है दोनों same answer दे रहा है मगर लिखा हुआ चीज तो same आपको नहीं दिख रहा है इसलिए आपको maybe वहाँ पे different मैसूस हो सकता है तो एक answer यह आपका आएगा और दूसरा answer आप यह भी दे सकते हैं कि जो theta होगा that is n pi plus minus 1 to the power n time minus pi by 2 आप इसी का तीसरा answer भी दे सकते हैं n pi plus minus 1 to the power n time 3 pi by 2 तो बार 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 क्या change कर रहा है बार बार अगर कुछ change कर रहा है तो ध्यान से देखिए alpha change करता है बस यही पार्ट है जो change करता है तो इन तीनों में से 1, 2, 3 इन तीनों में से कोई एक answer और एक answer हम लों कहां से adopt करेंगे एक पार्ट से एक answer adopt करेंगे ठीक है ऐसा कोश्चन चलिए आगे देखें और दो कोश्चन एक साथ ले रहे हैं ताकि देखा जाए किस तरीके से इसको solve करते हैं देखिए यह दो कोश्चन है एक साथ आप इसको अगर ध्यान से देखे न आपको पता चलेगा जो हम लोग maximum minimum या फिर conversion into single sign और कोसाइन पड़े थे compound angle में यह बिलकुल उसी के जैसा है तो यह जो अपने पास question एक माल लीजे और इसको दो माल लीजे इसमें आप solve करेंगे कैसे सिंगल साइन और कोसाइन कर बर्जन इसके साथ यह सब अलग अलग टाइप आपको यहां पे अगर कभी आपके पास fx a sin theta या a sin x plus b cos x के form में होता था तो याद आया आपको multiply divide करते थे a square plus b square के square root से यह काम करते थे सबसे पहले 1 का square plus 1 का square और उसका square root यानि root 2 तो तो for question 1 क्या करें multiply and divided by multiply and divided by root 2 root 2 उससे क्या फायदा कि आपका जो equation है वो root 2 से multiply होके root 2 से divide होके देखें कौन से format में आएगा यह 1 by root 2 हो जाएगा cos theta और इधर साइड में 1 यह root 2 हम भेज़ेंगे right side अब सोचिए right side इस root 2 को भेज चुके 1 by root 2 cos कब देता 5 by 4 को into sin theta को sin theta छोड़ दीजी 1 by root 2 मेरा sin कब देता 5 by 4 और theta को theta छोड़ दीजी and it is equal to 1 by root 1 by root 2 अब आगे क्या कि यह sin a cos b plus cos a sin b है तो sin a plus b होगा sin a plus b होगा and it is equal to 1 by root 2 मतलब कि आप कह सकते हैं कि यह sin 5 by 4 है तो sin theta is equals to sin alpha type तो theta का value हम क्या लिख सकते हैं theta मतलब यह complete angle that is n pi plus minus 1 to the power n time pi by 4 ऐसे लिख सकते हैं आप finally क्या क्या तो theta जब आप निकालिएगा तो n pi plus minus 1 to the power n pi by 4 में आपको subtract कर देना है pi by 4 बस छोड़ दीजेए यह आपका answer है क्या आपको समझ में आया यह question तो जरूर पूछ लीजेगा देखे single sign और cosine किस तरीके से करते हैं बस वही चीज अगर आपको याद रहेगा ऐसा question आपको कभी नहीं फसाएगा दूसरा question भी है root 3 sin theta plus cos theta is equal to 2 root 3 sin theta plus cos theta is equal to 2 तो देखे sin theta का multiple root 3 है और cos theta का multiple 1 है तो जब आप a square plus b square कीजिएगा root निकालिएगा कितना आएगा कितना तू देखे 3 root 3 का square 3 और 1 का 1 तो 3 plus 1 4 4 का root की का लेंगे 2 आएगा तो क्या करेंगे 2 से डिवाइड करेंगे सब में ठीक है डिवाइडिंग by 2 2 से डिवाइड करेंगे जैसे डिवाइड कीजिएगा root 3 by 2 sin theta plus 1 by 2 cos theta is equal to 2 by 2 मतलब 1 हो जाएगा ठीक है अब यहां से आपको क्या सोचना है इस बार cos में convert करते है इस बार cos में convert करते है तो जब cos में conversion किया जाता है तो आपको ध्यान रखना है sin के साथ वाला term sin में और cos के साथ वाला term cos में ठीक है तो sin कब देता है root 3 by 2 जब sin 5 by 3 होता है 60 degree इसके साथ sin theta cos theta और cos कब देता है 1 by 2 5 by 3 और यह आगया 1 सोचिए यहां पर formula क्या चल रहा है cos A cos B plus sin A sin B किसका formula होता है cos A plus B या cos A minus B सब cos A minus B cos A minus B कोई फर्क नहीं पड़ता आप theta minus 5 by 3 लिखेंगे या 5 by 3 minus theta यह 1 cos कब 1 देता है जब cos पाई होता है यानि की negative x-axis उस जगह पर cos हमको बन देता है तो आप पाई के form में भी आंसर लिख सकते हैं कोई लिख सकते हैं और negative x-axis के form में भी लिख सकते हैं तो आप बोलेंगे कि जो एंगल होगा वह negative x-axis मतलब odd multiple of pi होता है और मेरा mistake positive x-axis होगा इवन पाई होगा two pi होगा four pi होगा six pi होगा प्लस one दिया है तो यह क्या आएगा यह आएगा मेरे पास हम इसको हटा रहे हैं एक मेंट आंसर अपना यह क्या होगा इवन पाई तो यहां पर आएगा आपका two and five यानि इवन तो आप final answer यह लिख सकते हैं कि theta जो होगा वह two and five और कुछ नहीं करना माइनस five by three left hand उसको राइट लिखे प्लस five by three यह अपने पास answer हो गया एक solution तो जब कभी ऐसा मेरे पास कोई भी question रहेगा जिसमें कि sign और cost जिसका power हमको one one दिखेगा उस जगा पे हम उसको या तो single sign में convert करेंगे और तब बनाएंगे और नहीं तो फिर हम उसको single cost में convert करेंगे और तब solve करेंगे इस तरीके से ऐसा question भेर सारा है आपको बिलकुल मिलेगा आपके book में यूज कर सकते हैं प्रिंसिपल तो देख लिए थे और कुछ type बचा है एक question और थोरा सा बढ़िया type का question यह खतम पर ही है इसके बाद जो solution of triangle होता उसको थोड़ा hold करेंगे थोड़ा algebra पढ़ लेंगे उसके बाद solution of triangle पढ़ेंगे क्योंकि solution of triangle में भी आपके पास अभी ज़रत नहीं होगा तो पहले trigonometric पूरा बना लीचेएगा उसके बाद ही आज़िए सबसे पहले इसको सेम बनाना है जब तक यह सेम नहीं बनेगा तब तक question solve नहीं हो ऐसे question की तो हम क्या करें कि left hand side जो sine pi cos theta लिखा है उसको वैसे ही छोड़े मगर right hand side का जो cos था उसको हम लिखे sine of pi by 2 minus और तब pi sin theta इससे क्या benefit हुआ कि sine pi by 2 minus theta sine pi by 2 minus theta cos theta के बराबर है तो इस cos के जगा पे इतना लिखा लिए अब इससे आपको दिखेगा कि sine और sine का removal किया जा सकता है तो upon removal of sine upon removal of sine जब हम sine का removal करेंगे तो जो मेरा pi cos theta है that will be equals to pi by 2 minus pi sin theta ये ये sine चला गया और ये भी sine चला जो बच गया बस उसको लिख दिए है अब यहां से आपको दिख रहा होगा कि हर एक term में से pi cancel हो रहा है तो cancellation upon cancellation of pi आपको मिलेगा left hand side में cos theta right hand side में ये बन जाएगा one by two और ये term बन जाएगा आपका simple sine theta जब आप इस sine theta को भेज दीजेगा left तो sine theta plus plus theta that is equals to one by two ये आगा अब इसको बनाने का दो तरीका दो तरीका या तो आप squaring both side करके भी बना सकते हैं ठीक है first method squaring both side तो आपको मिलेगा sine square theta plus cos square theta plus two sine theta into cos theta it is equals to one by four ये part one आ गया और ये हो गया sine two theta तो sine two theta that is equals to minus three by four ये कहां से आया one by four में से जब आप one subtract करेंगे न तो माइनस three by four तो sine two theta minus three by four हमको नहीं पता कि sine कब देता माइनस three by four तो क्या करें वैसे केस में आप लिखेंगे two theta is equals to देखें लिखने का तरीका बता रहे हैं जब आपका स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड नंबर नहीं रहेगा तो तू theta is equals to n pi plus minus one to the power n और इसके साथ माइनस sine inverse three by four non standard value के लिए ऐसे answer दिया जाता है non standard angle तो theta कितना होगा two से divide कर देंगे n pi by two ये negative निकल के बाहर चला गया minus minus one to the power n time sine inverse three by four तीक है ये हो गया अपना एक answer एक answer हो गया एक answer अभी दूसरा बाखी क्योंकि बनाने का तरीका जितना होगा सब आपको बताया जाए देखे second way b number हम क्या किये convert into single cost single cost में convert करने के लिए proceed करेंगे तो सीखेते क्या root two से divide करेंगे तो one by root two sin theta one by root two cos theta is equals to one by two root two one by two root ये लिख दिया हम लो अब इधर साइड वला अगर cost में लिखना चाहें तो already नहीं ये काम किये हुए है टारेक्ट लिख सकते हैं minus five by four it is equals to one by two root two हमको नहीं पता cost कब देगा one by two root two इस कारण से non-standard angle तो theta minus five by four is equals to जैसे cos theta equals to cos alpha लिखते हैं बिल्कुल उसी तरीके से two and pi plus और माइनस एंगल लिखने में कॉस इंवर्स वन बाई टू रूट बात में पाई भाई फोर को राइट भेज दीज़ें तो theta is equals to two and pi plus और माइनस कॉस इंवर्स वन बाई टू रूट तू और इसके साथ बड़िया हुआ कि यह question अपने सामने आ गया जिसमें से कि हम लोग देख लिए अगर non-standard पार्ट रहेगा तो हम लोग कैसे answer डिखते हैं हम आपसे बस practice के लिए एक छोटा सा एक छोटा सा question पर discussion करना चाहते हैं देखिए question अपने पास यह है कि if 3 sin x minus 4 is equal to 0 तो x is equal to कितना तो आप इस तरीके से सोचें ठीक है छोटा सबार कि sin x तो 4 by 3 हो गया जो standard part नहीं होता है अगर standard part नहीं होता है तो आप इसको ऐसे सोचेंगे कि यह sin alpha है ठीक है और जब कि alpha आपके पास क्या है sin inverse नंबर पर ध्यान दीजिएगा क्या लिखिए आप इसको देख लीजिए थोड़ा 10 सेकेंड और अगर आपको इसमें किसी भी term में कोई दिक्कत है आप मेरे से पूछ लें क्योंकि non-standard के लिए answer ऐसे है किसी को दिक्कत आप सोचिए तो इसी में जो answer आना होगा हम लिख देंगे कोई बात निए अगर साइन एक सीजिक वस्टू लिखा हुआ है फाइव थाटीन तो बोलिए अलफा कितना होगा अलफा अलफा कोई भी अ कोई नहीं अच्छा साइन इनवर्स फाइब बाइट चलिए एक और पार देखिए यह सीखना ज़र हुआ है अगर दिखा हुआ है कॉस एक्स इस इक्वास टू माइनस सेवन बाइट वेंटी फाइट तो बोलिए अलफा कितना होगा सो कास इनवर्स्टों माइनस सेवन बाइट वेंटिफाइब एक दम यही चीच ठीक है हम यहां से एक से लिखते अलफा कास इनवर्स माइनस जितना है उसपे बस इसका इनवर्स लगा दें जितना वैल्यू दिया है उस पे बस इसका इंवर्स लगाए चलिए अगली बार एक और एक और साइन एक अगर लिखा हुआ है यहां पे 1 by 3 अलफा क्या होगा साइन इनवर्स ओफ 1 by 3 1 by 3 जब आप अलफा निकाल लेंगे न तो आपको पता है कि जब साइन एक साइन अलफा के इकवल होता है तो एक सी रिकोर्स टू आंसर लिखते है एन पाई प्लस माइनस वन टू दी पावर एंड टाइम अलफा यह बताए कि अब अलफा का जो वैल्यू है आप उसके जगा पर उसको पुट कर सकते हैं आपको आंसर मिल जाएगा तो इस टाइप क साब बचा नहीं है प्रिंसिपल वैल्यू बड़ी सब कर लिए हम लोग आपको बस हम यह दिखा दे कि आप कहां से बना सकते एक मिनट के लिए कि आप कहां से बना सकते हैं पुश्च्छ देखी सबसे पहले तो आडी सर्मा में यह जितना भी पार्ट था सब आपका खतम हो यह है 11.1 यह फूरा कंप्लीट कर लीजेगा ट्रिग्नोमेटरिकल एक्वेशन का है क्या इसमें 11.2 भी है नहीं नहीं 11.1 पूरा कंप्लीट कर लीजेगा ट्रिग्नोमेटरिय आपका कवर हो गया है नेक्स क्लास में है ना आगे बढ़ा जाएगा हम आपको उसी समय बता देंगे कि